तो जो आप ये बड़े बड़े फूल देख रहे हैं ये है इस पेड का नाम है कुम्भी ट्री इसको हिंदी में हम कुम्भी ट्री कहते हैं और इसका scientific botanical name है करेया अर्बोरिया और इसके फूलों से ही इसकी तुरंद पैचान हो जाती है बड़े बड़े इसके फूल होते है जो कि फिर उसमें से ही fruit guava टाइप बनता है तो इसलिए इसका कुछ common name भी है जिसमें इसको wild guava भी कहते है हाला कि ये guava family से कोई इसका relation नहीं है ये खुद different species है लेकिन guava के तरफ इसके fruits दिखते है इसलिए इसको wild guava कहते है इसको slow match tree भी कहते है English में कारेया अर्बोरिया इसका scientific नाम है और इसको हिंदी में kumbhidri कहते है क्योंकि इसका जो ये देखे मैं आपको fruit बदा ये देखे fruit जो है वो थोड़ाबाट मटके के आकार का होता है कुम कुम यानि कि जो नारियल होता है और एक तामबे के लोटे में नारियल रखा होता है वैसा इसका fruit है ये और भी बड़ा होएगा और ये सबसे पहली बात जो मैं आपको कहना चाहूंगा कि ये बहुत ही जादा important native जाड़ है अपने देश का and बहुत सारे biodiversity को ये promote करने में इसका बहुत बड़ा योगदान है इसकी खासियत यह है कि ये एक drought highly hot conditions में रहता है decedious tree है सारे पत्य जो है इसके season में गिर जाते है और वापीस आ जाते है और थंडी में इसके पत्य जो है लाल कलर के होते है इस देखे इस पेर भी अभी भी कुछ लाल पत्य लगे हुए है लाल रंग के पत्य फुल जो है वो बहुत ज्यादा इन्सेक्टины को अट्रैक करते है, पॉलिनेटर्स को अट्रैक करते है, छोटे बड़े हर साइस के और इसके पत्ते जो है वो भी जानवर खाना पसंद करते है और पत्ते एक बहुत अच्छे ग्रीन मैन्यॉर के रूप में इस्तमाल किये जाते है यह रहा वो कुम्भी का व्रुक्ष यह देखे और एक कुम्भी का व्रुक्ष जिसमें बहुत सारे फूल लगे हुए है और मैं इसमें आपको फल दिखाना चाहता हूँ यह देखे इसको वाइल्ड गौवा इसलिए का रहाता है क्योंकि इसके फ्रूट जो है गौवा को रिजेंबल करते है और अगर मैं ट्री की डिस्क्रिप्षन देखे सबसे पहले फूल देख लीजे आप इसके फ्लार को दे देखे फाइब्रिस फ्लार है इसके और यह इसके फ्रूट है जो कि तयार हो रहे अभी दीरे दीरे यह बढ़ते जाएंगे और बहुत ही बड़े-बड़े यह हो जाते है फ्रूट इसके फ्रूट को रॉव भी खाया जाता है कुछ लोग खाते है और इसको रोस्ट करके खाते है लेकिन हर यह बहुत अन पॉपिलर सा एक फ्रूट है बहुत कम लोग या प्रजाती या समूदा इसको खाते है आइकोनिक ट्री जलो गुजराती बोलू शू आच यह यह अइकोनिक ट्री जना विशे में काले महीती मेढवी शे अनने काले पन मने बिजी जगी जगे जो आ मड़ी हो तो आज यह आ जो आँ खास होदवा मताई यहाँ अनने मने आखिर कारे मड़ी गयु शे ने खुब फड़ होई छे इना लिदे आनो नाम आउँ पड़ियु छे खुबत जुनू आपनो एती हासिक रुख्षटे आपना भारत देशनू नेटिव ज़ाड छे अने साथ तो साथ आ टायमे इना बद्धा पत्ता जो पड़ी गएला छे पन अने इतलो आइकोनिक छे कारण के इना लाल पत्ता जे थाई छे थंडी ना सीजन मा एपन खुब जोवामा मज़ेदार होई छे सुन्दर लागे छे एकदम अने अत्यारे तो फक्तो एनाव पर इदम तमें आवा फूल कदी नहीं जोया होई तो नीचे पड़ेला छे तो तमने बताओ अ आज़ाड जोईला तमे आ हाथियों खुब आना पानडा आने फड़ खाई छे आनू एक एक भाग अपड़ा दवाव माटे उप्योगी छे अयुर्वेदी क्रिते आनू बार्क नू खास महत वाचे बार्क नो पाउडर खुब बदा रोगों मा आनो उप्योग थाई छे उन तमने फूलो नी सुखन पन होई छे खुबत सुंदर सुखन छे फुली आ छे आपड़ा कुम्भी जाड़नू थड़ अने आ बार्क नूच पाउडर बने छे आनो खुब बदा उप्योग छे आपड़ा आयुर्वेदिक मा अने modern science मा आपड़ा उप्योग गनी बदी बीमारियो आपड़ फूल जोईलो आपड़ा आने वाइड गवावा पन केवाम आवेशे अनके आणा फूट जे गवावा जवा जवा जवाद इखाये इतला म मते है आपको ए गवावा फैमिली नूच रेलेटिव नथी के गवावा नोको रेलेटिव नथी आपोते एक डिफरेंस रौक जे जूनी मड़ी और धर नी बनी बनेली होई है तो खुब रहती हासी और आपडा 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 अपडा इति हासी ग्रंथों मानु लेक्षया जाड़नु और रार तो नथी पुब अपड़ा सीटी मां अर्बन स्पेस में कुब रुचु जोवा मलेशे बाकी गामडाओं मां अने जंगलों मां तो आ होई छे आना पानड़ा पन आप पड़ीला से बदा इना पानड़ाच छे मुर्ता मुर्ता पानड़ा होई छे आजो गायों पन जटला पन कैटल से लेके रेड़ बकरी ये बदू ये पना पानड़ा आना खाई छे ये रिते पना एक प्रकार्ति उप्योग छे आनो कुंभी आने फ़रू रिसर्च कर सो तम्या जाड़ना नाम गूगल उपर सर्च कर सो तो तमने घरे बदा ये वूपन देखा शे क्या दारू छोड़ावामा पना जाड़ना उप्योग थाई शे गामड़ावामा आनके आना एक दुर्गन के येव कई गावे से जनाली दे लोको दारू छोड़ी देशे पीवानू खुबत सुन्दर रित आतरे फूलो लागेला चे ना उपर फीमेल स्माटे पन उप्योगी जे एमना पछी स्नेक बाइट मा पनानो उप्योग थाई जे पावड़ना So this is one more kumbhi tree that I found along roadside and uh See you can see a lot of birds are there on this tree Such a marvelous tree it is Now that I have information about it And you know once you learn about something, start to learn about something You tend to find that thing more often Earlier it was like oh this is a new tree but now every time I go walking I find this tree So that's just the magic when you are focused When something is there in your mind and The universe will do its magic and show whatever you want in your life The law of attraction as they call it So wonderful tree And flowers are also there but It's not easy to go in So this is the best distance from where I can shoot this tree Oh something just fell A lot of bird activities is there on this top of the tree Here is something of the tree Then comes the tree Here is a tree So this tree is very young This tree is a tree It's my tree It's a tree It's a tree tree It's a tree tree कुम्भी नो उजाड और आम तम्हें लाल पानडा जोई शको जो वराबर जख सब्रह्ताओ करते हैं और आम अलुड हैं होई लाझ लाकते हैं कि बाकते हैं So this specimen that I found of that kumbhi tree, this one has a lot of leaves, the leaves are still there and a lot of, I think the recidious porinapath process has already begun and of all the trees that I found only the flowers were left and so as soon as I saw this one I was like this is a good chance to make a video on this so that people can get to see the leaves of the tree. So let's try to get closer to the leaves now. So this is that kumbhi tree, and this is the, these are the leaves. Big leaves and they turn red in the months of, in the winter months. So in this tree you can clearly see the flowers is already start, is flowering and the tree started to flower and the leaves are also there. So these leaves grow in bunches together. So these leaves grow in bunches together. So this is a lot of cattle and all types of animals, these leaves I am talking about. So this is a good example. So the texture of the leaf is, it is smooth but leathery. It is leathery like a banyan leaf. And quite, cannot break easily you know. It is like a cloth. Yes it is like a cloth. See. tree. And it is bigger than the palm. And it can get much more, the leaf can get larger. And see it is supporting, so many life forms in it. This tree is like a biodiversity attractor, promoter. So, they are ancient kumbhi tree. These are the leaves of kumbhi tree. These are the leaves of kumbhi tree. Oh no. This is intention. This is aission of egressあれ. Here is the garrows. झाल, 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 झाल.